हेलो दोस्तों, welcome back to my channel career employee. तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ Honda Two Wheeler का Salary Slip. सैलरी कितना आता है ये मैंने अपने दोस्त से मंगाया हुआ है, जो कि इसका प्रिंट निकलवा के मैं आपको दिखा रहा हूँ। सेम ये ओरिजिनल जो इसका Salary Slip रहता है उसका यहाँ पे कॉपी है। तो पूरा दिखाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ कि कैसा सैलरी रहता है, क्या इसमें रहता है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे दिखाया गया है कि जो इसका ऊपर देख लीजिए, यहाँ पर department A F dash zero two और यहाँ पर लिखा हुआ है ए टू जेड एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह यहाँ पे नंबर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है जो यहाँ पर फॉर्म है, form X I X C rule seventy eight, ठीक है, वन ए और उसका भी जो ब्रैकेट वन। तो इस प्रकार से यहाँ पर पे स्लिप यहाँ पर for the month of October, तो ये अक्टूबर मंथ का यहाँ पर Salary Slip है 2022 का। तो इसे आप देख लीजिएगा, 2022 में इस बंदे का सैलरी इतना आया था और क्या-क्या यहाँ पर मिला, क्या कटा, तो पूरा यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पे जान लेते हैं कि इसका अदर डिटेल क्या है। तो सबसे पहले जिस कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू ये लगा था, कोई भी बड़ी कंपनी हो, चाहे वो होंडा हो, हीरो हो या फिर सुजुकी हो, मारुति सुजुकी हो, कोई भी बड़ी कंपनी है या छोटी भी कंपनी है, सभी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू ही हायर करती हैं। शायद ही कोई सौ में से एक कंपनी ऐसी निकले जो डायरेक्ट हायर करती हो, वरना कुछ दिन आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ही रखा जाता है, कॉन्ट्रैक्टर आपको हायर करते हैं, उसके बाद ही कंपनी आपको देखती है, आपका परफॉर्मेंस देखती है कि आप कैसा काम करते हैं, आपका बिहेवियर देखती है और आपको एक्सपीरियंस के आधार पे फिर आपको आगे बढ़ाती है और लास्ट में परमानेंट भी करती है। तो यहाँ पे जो नेम ऑफ कॉन्ट्रैक्टर बताया गया है ये है M S Sun Bright man power solution private limited. ये इस कंपनी के थ्रू इसमें ज्वाइन किया था, ये कॉन्ट्रैक्टर का जो कंपनी है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है नेम ऑफ प्रिंसिपल एम्प्लॉयर, अर्थात किस कंपनी में इसकी हायरिंग हुई थी। तो यहाँ पे बताया गया है कि Honda motorcycle and scooter India private limited. तो यहाँ पर Honda motorcycle scooter India private limited अर्थात इसे Honda Two Wheeler भी कहते हैं, तो इसमें इसका ज्वाइनिंग हुआ था। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है नेचर लोकेशन ऑफ वर्क। तो यहाँ पर बताया गया है सिमस्केंड वन और यहाँ पर जो फादर का नाम है वो यहाँ पर अशोक विहरा है, जेंडर यहाँ पर मेल है और यहाँ पर जो इसका आईडी है वो यहाँ पर ये बताया गया है, ठीक है। तो ये इसका यहाँ पे आईडी है और यहाँ पर जो बंदे का नाम है वो यहाँ पर रविंदर इसका नाम है, ठीक है। तो यहाँ पर इस बंदे का नाम रविंदर है और जो इसका ईसाई नंबर है वो यहाँ पर दिया गया है। ईसाई नंबर तो इस प्रकार से आपका होता है। यहाँ पर आइडेंटिफिके पर्सनल आईडी आइडेंटिफिकेशन नंबर है जो कि यहाँ पर नहीं दे रखा है। उसके बाद एक्चुअल डे इन मंथ, तो यहाँ पर इकतीस दिन थे अक्टूबर में, तो ये इकतीस दिन का यहाँ पे सैलरी है। यहाँ पे बताया गया है कि जो यहाँ पर नंबर ऑफ पे पेबल डे, तो यहाँ पर इकतीस रुपये है। रिकवरी डे यहाँ पर जीरो है और नेट जो यहाँ पर ये भी यहाँ पर इकतीस रुपये। और उसके बाद टोटल हावर्स जो यहाँ पे बताया गया है ये दस घंटे है, ठीक है। ये क्या है, ये है ओटी, ठीक है। यहाँ पर इसका ओवर टाइम इसने दस घंटे किया था पूरे महीने में, तो इसका दस घंटे ये ओवर टाइम है। नाइट शिफ्ट डे वर्कड, तो यहाँ पर इसने नाइट शिफ्ट में जॉब नहीं किया था। तो ये यहाँ पर इसका कुछ पर्सनल डिटेल है और कुछ कंपनी का यहाँ पर डिटेल है। इसके बाद यहाँ पर बेसिक पे यहाँ पर देख लेते हैं, तो यहाँ पर बेसिक पे इसका बारह हज़ार छः सौ पचास रुपये रहता है, बेसिक पे प्लस डी ए, ठीक है। एच आर ए अर्थात हाउट रेंस अलाउंस यहाँ पर आपका इससे मिलता है अठारह सौ नौ रुपये, ठीक है। और डी ए अर्थात डियरनेस अलाउंस और बेसिक पे मिला के बारह हज़ार छः सौ पचास रुपये। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है एजुकेशन अलाउंस, ठीक है, तो यहाँ पर नहीं मिलता है। यहाँ पर बताया गया है कि जो और भी अलाउंस हैं यहाँ पर ये सब नहीं मिलते हैं। परफॉर्मेंस अलाउंस इसे नहीं मिला है और अटेंडेंस रिवार्ड इसे आठ सौ रुपये यहाँ पर मिला है। इसके बाद यहाँ पर नाइट शिफ्ट अलाउंस यहाँ पर नहीं मिला है क्योंकि नाइट में इसने एक भी ड्यूटी भी नहीं की है। ओटी का यहाँ पे दस घंटे का इसे एक तेरह सौ नब्बे रुपये यहाँ पर इसे ओवर टाइम मिला है। तो आप देख लीजिएगा कि किस कितने रुपए ओवर टाइम यहाँ पे चला है। तो बहुत ही अच्छा ओवर टाइम यहाँ पे दिया गया है, तेरह सौ नब्बे रुपये उनतालीस पैसे यहाँ पर ओवर टाइम इन्होंने दिया है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा ओवर टाइम दिया गया है, एक सौ उनतालीस रुपये के करीब ओवर टाइम बैठ रहा है। इसके बाद यहाँ पर ये ईसाई है, ठीक है, जो इसका डिडक्शन हुआ है ये तो अर्निंग है। और उसके बाद डिडक्शन देख लीजिए क्या क्या कटता है यहाँ पे। यहाँ पर ईसाई के एक सौ पच्चीस रुपये कटे हैं, पीएफ यहाँ पर पंद्रह सौ अठारह रुपये कटा है। और यहाँ पर जो पर्सनल टैक्स हैं जो कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के होते हैं वो यहाँ पर दो सौ रुपये कटा है। कैंटीन डिडक्शन यहाँ पर दो सौ पचानवे रुपये कटा है। और यहाँ पर ट्रांसपोर्ट का यहाँ पर जो है वो यहाँ पर नहीं कटा है, ठीक है। इंश्योरेंस का भी यहाँ पर तीस रुपये कटा है। और यहाँ पर जो यूनिफॉर्म और जो यहाँ पर रहता है कि आपका पीपी जो पूरा रहता है किट वगैरह, उसका यहाँ पे कुछ नहीं कटा गया है, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया गया है। एडवांस में यहाँ पे कुछ नहीं कटा है और रिकवर अमाउंट यहाँ पर जीरो है, ठीक है, क्योंकि जब कुछ कटा ही नहीं है उल्टा सीधा तो यहाँ पर रिकवरी का कुछ जीरो परसेंट है, कुछ भी नहीं रिकवर हुआ है। टोटल यहाँ पे जो इसका जो सैलरी बना है, अर्निंग हुआ है, वो सोलह हज़ार छः सौ उनचास रुपये उनतीस पैसे हुआ था। डिडक्शन यहाँ पे इसका कितना हुआ था टोटल डिडक्शन, तो यहाँ पर दो हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये यहाँ पर इसका डिडक्शन हुआ था। तो नेट पे आफ्टर जो यहाँ पर डिडक्शन के बाद इसे आप इन हैंड सैलरी कहते हैं या टेक होम सैलरी कहते हैं, ठीक है, तो वो इसका चौदह हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये यहाँ पर इसका इन हैंड सैलरी आया है। तो आप देख सकते हैं इसका एस बैंक था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब आप होंडा टू व्हीलर में काम करते हैं तो आपको यहाँ पर कितना सैलरी मिलेगा, ठीक है। इस Salary Slip की बात करें तो ये Salary Slip है जो बेंगलोर में प्लांट है होंडा टू व्हीलर का, होंडा जो मोटरसाइकिल है, जो Honda motor motorcycle and scooter India private limited है, तो उसका यहाँ पर जो ये Salary Slip है, वहाँ मेरे दोस्त काम करते हैं, तो वहाँ से मैंने आप सभी लोगों के लिए मंगवाया था। और इतना ही बड़ा Salary Slip मिलता है, हालांकि इसमें आपको स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा होगा, और उससे बहुत ही अच्छे से उसने भेजा है। तभी यहाँ पर होंडा कंपनी चाहे फोर व्हीलर हो चाहे टू व्हीलर हो, इनमें बहुत ही जो इनके लिखने का तरीका है वो यहाँ पर पतला रहता है, जबकि मारुति सुजुकी जैसी कंपनी में बहुत ही अच्छे से यहाँ पर लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे पतला रहता है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम आता है। इसके बाद यहाँ पर this is computer generated pay slip and does not, तो यहाँ पर बताया गया है कि जो यहाँ पर वहीं से कंप्यूटर में जो निकाला गया था तो उसी का यहाँ पे बता रखा है कि वहाँ जो सिस्टम रहता है वहाँ से ये Salary Slip निकाले जाते हैं और फिर सभी को प्रोवाइड किए जाते हैं जब आपका मंथ पूरा हो जाता है, सैलरी आ जाता है, ताकि आप इसे चेक कर पाएँ कि आपको क्या मिला है क्या नहीं मिला है, क्या डिडक्ट हुआ है, आपकी सैलरी में कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया है, तो वो पूरा आप यहाँ पे चेक कर पाते हैं। तो I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।